दोस्तों चलिए यहाँ पर बात करेंगे Indian domestic women's T twenty trophy जो खेला जाएगा। Puducherry women versus Uttar Pradesh women's के बीच मुकाबला खेला जाएगा। मेरे भाई अगर यदि देखा जाए तो दोनों टीम जो सीरीज में दो तीन मुकाबले करके खेल रखे हैं, कुछ मैच ओवेंडेड भी गया है, लेकिन यूपी वोमेन्स के पास एक तगड़ा कैप्टन आपको मिल जाएगा दीप्ति शर्मा, जो कि सबको पता है और सबका होने वाला है। यानी इस मुकाबले में कैप्टन का गेम है ही नहीं, सबका कैप्टन है, कैप्टन हटा दो, दस प्लेयर प्लस वीसी का खेल इस मुकाबले में होने वाला है। दस में से भी आपको मैं दिखाऊंगा आठ प्लेयर आपको सेफ मिल जाएगा, दो प्लेयर ट्रम्प वगैरह ये वो करना है, कैसे करना है, क्या करना है। अब तक जो इन लोगों ने मैच खेले उसमें हुआ क्या, वही तो स्कोर कार्ड इंपॉर्टेंट रहेगा ना, कौन कितने नंबर पे आता है, कैप्टन बीसी का तगड़ा वाला चॉइस, ट्रम्प प्लेयर, तो तमाम चीज़ें देखेंगे। अगर यदि आप भी इस मुकाबले को खेलना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहां पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूं। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing eleven, यानी हर एक संभव प्रयास मैं करता हूं जो एक शानदार टीम आप बना पाओ। भाई हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, चौवन दशमलव दो के सब्सक्राइबर के आसपास। यहीं पे आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिंक या फिर वीडियो का फर्स्ट कमेंट जो था वहां पर लिंक होगा ब्लू कलर में, सौरभ सामाजिक चौरासी, उसी पे क्लिक किया टच करोगे सीधे हमारे टेलीग्राम चैनल चौवन हज़ार प्लस वाले पे आ जाओगे, बिल्कुल फ्री में टीम वगैरह हर अपडेट लेकर जा सकते हो। देखो उत्तर प्रदेश का लास्ट मुकाबला देखा जाए तो यहाँ से देख सकते हो वर्णिका ने यहाँ पर 28 का योगदान दिया दो चौके की मदद से। दीप्ति शर्मा इंटरनेशनल प्लेयर यहाँ पर 44 का योगदान दिया, पांच चौके एक छक्का भी था। अरुषि गोयल की बात किया छः का योगदान दिया। सिप्रा गिरी की बात किया विकेट कीपर ने बत्तीस का योगदान दिया मेरे भाई। अंजलि सिंह 16 का योगदान दिया। इस प्रकार से इनका बल्लेबाजी चलता है। गेंदबाजी की बात की जाए तो फलक नाज यहाँ पर एक सफलता ले जाता, फास्ट गेंदबाजी करते। सोनम यादव यहाँ से दो विकेट कमाल की। अंजलि सिंह भी एक विकेट यहाँ से ले जाते हैं, लेकिन अंजलि सिंह यहाँ पर आपको चौथे नंबर पर बल्लेबाजी भी करते हुए नजर आएगी। पूनम यादव इंटरनेशनल गेंदबाज, भाई बहुत टाइम तक इंडिया के लिए इन्होंने खेला था, स्पिनर है। इनके अलावा दीप्ति शर्मा सबका कैप्टन, इनके बारे में बोलना ही। अरकन जो कनोजिया की बात की जाए, ये जो है ना जीएल का बहुत बढ़िया चॉइस रहेगा। प्लेयर बुरा नहीं है लेकिन इनका ओवर कट हो रहा है, इसलिए जीएल के लिए बढ़िया रहेगा। वर्णिका दूसरा मुकाबला जब खेलती है तेरह का योगदान देता है। दीप्ति बारह पे नबाद रहती है। एस गिरी ग्यारह, अरुषि गोयल छह। इसके बाद आ जाता है बारिश, और बारिश के कारण मैच हो जाता है ओवन डेड यानी खत्म। फिर से पहला मुकाबला जो कि सीरीज का पहला मुकाबला था, दीप्ति शर्मा तिहत्तर, वो भी नाबाद। सिप्रागिरी सोलह, टी सिंह की बात की है छब्बीस, ए गोयल छियालीस, इस तरह से चलता वन साइडेड विन कर जाता है। गेंदबाजी में पूनम यादव दो, दीप्ति एक, सोनाली सिंह एक, एक्सपेरिमेंट होते होते ये विन कर जाता है। अब चलिए बात करते हैं पौंडुचेरी वोमेन्स का। देखो पौंडुचेरी टी टेन भी हम लोगों ने बहुत सारे खेले थे, तो बहुत सारे प्लेयर को आप पहचानते होंगे, तो देखते ही हल्ला मत कर देना। यहाँ से इनकी बल्लेबाजी देखोगे मेरे भाई, ई कविसा कविसा कमाल की गेंदबाजी भी कुछ ओवर कर जाती है, याद रखना। वाई पांडे अट्ठाईस का योगदान दिया, नीचे आकर ठीक ठाक बल्लेबाजी की। गेंदबाजी क्या रहा इनका, गेंदबाजी में अभिरामे आर क्वालिटी स्पिनर है, नजर रखना। बातुल पी चार ओवर इक्कीस रन एक विकेट, ज़्यादा अनुभव नहीं है लेकिन यहाँ पर इन्होंने अच्छी गेंदबाजी की। सोनल इंपॉर्टेंट रहेगा, एक विकेट ले गया। ई कविसा चार ओवर सोलह रन एक विकेट। वाई पांडे, ये इंपॉर्टेंट बात है, इन्होंने चार ओवर किया, साथ में बल्लेबाजी भी करके दिया। और ई कविसा ने अड़तालीस का योगदान दिया, साथ में गेंदबाजी भी। तो भैया बीसी का चॉइस हमें भी लगता है ई कविसा मिल चुका है। दीप्ति कैप्टन और ई कविसा बीसी होना चाहिए हमें लगता है, बाकी और भी चॉइस है वो हम लोग कर लेंगे। फिर से देखो पंडुचेरी में युवाश्री की बात के बाईस का योगदान देता है, एम एस एस की बात की अट्ठारह, बाकी कोई खास नहीं कर पाता है। गेंदबाजी इनकी क्या रहती है, गेंदबाजी में देखो वाई पांडे एक विकेट, सोनल एक विकेट ले जाता है, लेकिन यहाँ पर ई कविसा दो ही ओवर डालता। फिर से वाइस का थोड़ा सा खोज पड़ताल चालू करना होगा। अगला देखोगे इनका बातुल पी यहाँ पर चार विकेट ले जाता, ई कविसा चार ओवर जरूर करता लेकिन पिटाई बहुत पड़ती है। बल्लेबाजी देखोगे युवा श्री छप बीस, सोनल पच्चीस, ई माँ भी पंद्रह, इतने पे ही इनकी पारी रह जाती है। यानी कुल मिलाकर दोनों टीमों में अगर यदि देखा जाए तो मुझे उत्तर प्रदेश की टीम स्ट्रोंग नजर आ रही है और उनके विन करने के चांस अधिक है, तो रियल इलेवन पर ट्रेडिंग वो भी कर सकते हो, कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं। लेकिन ड्रीम इलेवन जैसे फैंटेसी में किस प्रकार टीम बनाना चलिए कॉम्बिनेशन के जरिए समझते हैं। लेकिन मेरे भाई इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया मेरे भाई तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ, तरह तरह की चीज़ें हर चीज़ आपको बताता हूँ। विकेट कीपिंग में हमें लगता है इस गिरी के साथ ही चलना चाहिए। उत्तर प्रदेश की टीम स्ट्रोंग है तो इनके विकेट कीपर के बल्लेबाजी आने की संभावना कम रहेगा, यहाँ तक सही है। सॉरी मैंने गलत बोल दिया। यहाँ से देखा जाए उत्तर प्रदेश की ये विकेट कीपर तो ऊपर ही आती है मेरे भाई। बाकी देखा जाए पौंडुचेरी वुमेन्स का देखा जाए तो इनका विकेट कीपर कोई खास रिकॉर्ड है ही नहीं, तो उनके ऊपर जाकर फायदा भी नहीं। बल्लेबाजी में देखो मेरे भाई इनका रिकॉर्ड ठीक ठाक है। युवा श्री हर बार ये कुछ ना कुछ योगदान देकर जा रही है, देकर जा रही है, तो हम लोग भी इनको नहीं छोड़ेंगे भाई, इनका भी इज्जत हम लोग करेंगे। ईमा भी ये भी ओपन आती है, लेकिन यहाँ से आप देखोगे एक गोयल इनका भी रिकॉर्ड गजब है भाई, गजब, बुरा नहीं है।
दीप्ति शर्मा आंख बंद करके पिक करना। अब ये कौन है, ये क्या खेला था, नहीं खेला था भाई, अगर यदि खेलता है तो टीम पे ले लेंगे। ये कौन है, ये है अंजलि सिंह, कुछ बल्लेबाजी कुछ गेंदबाजी तो सही है। वाई पांडे ये चार ओवर लगभग कंफर्म कर रही है, फिर बल्लेबाजी थोड़ा बहुत ताबड़तोड़ कर रही है तो पिक कर लो। सोनल की बात की, सोनल इंपॉर्टेंट रहेगा। ये जब Pondicherry T ten T twenty मुकाबला जो भी होता था ना, वहाँ पर ये कैप्टन भी बढ़िया था। टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी फिर गेंदबाजी, यहाँ पर थोड़ा बल्लेबाजी नीचे आ रही है। ये कौन है भाई, ये है ए सिंह, ये अंजलि सिंह, इसको मत समझ लेना। ये कविता ये इंपॉर्टेंट रहेगा, इनका सिलेक्शन देखो तो भाई थोड़ा सा बुरा लगता है भाई, इतना बढ़िया प्लेयर को लोगों ने इग्नोर करके रखा भाई, क्या इसने बिगाड़ के रखा है आप लोगों ने, ऐसा क्यों किया है वो। चार ओवर भी कर रही है, बल्लेबाजी भी ठीक ठाक कर रही है, चलो चलो हम लोग इज्जत दो। यहाँ से उत्तर प्रदेश की टीम में एफ नाज का यहाँ पर नाम आता है, इंदिरा आवास में, इंदिरा आवास में नहीं आता मेरे भाई, यानी इनका नाम आता है हम लोग को सिलेक्शन में। पूनम यादव होना चाहिए, ये कौन है, ये सोनम यादव, सोनम यादव ठीक ठाक है, यूपी स्ट्रोंग है तो ले लो। अभिरामे आर ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, लेकिन अगर यदि इनको लेते हो तो इनके एक्स्ट्रा गेंदबाजी नहीं, नहीं नहीं ले लो ले लो ले लो, कहीं कोई दिक्कत है नहीं। कैप्टन दीप्ति शर्मा आग बंद करके हमें नहीं लगता कोई दिक्कत है। बीसी के ऑप्शन की बात की जाए तो देखो बीसी के ऑप्शन यहाँ से पूनम यादव भी बुरा नहीं है, यहाँ से देखोगे सोनल भी बुरा नहीं है, अंजलि सिंह भी बुरा नहीं है, लेकिन सबसे बढ़िया मुझे ये लग रहा है भाई, दोनों चीज़ कर रही है कर रही है, वैसे करियर रिकॉर्ड भी बुरा नहीं है, तो हमें लगता है उन्हीं के साथ चलना चाहिए। सिलेक्शन बहुत कम है, लेकिन ये सोचोगे तो फिर कैसे चलेगा। इनके अलावा एक प्लेयर यहाँ से मैं सोच रहा हूँ कि इनको भाई एक गोयल को पिक करूँ, इन दोनों में से थोड़ा डिस्कस चलेगा भाई, भाई फिलहाल एक गोयल को ले लेता हूँ। फिलहाल के लिए हमारा ये टीम है मेरे भाई, ये टीम सेव करके रखो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाए कहाँ, अपने Telegram channel domestic playing 11 पे। तो आशा करते हैं भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट अच्छा जाए, आप लोग भी भगवान से यही दुआ करो।